हेलो हाइस मैं हूं दें आपका स्वागत है हमारे चनल फोर अनक्टर ट्रिक्स में दोस्तों हमने एक पूरी पूरी एक वैब सीरी शुरू कर रखे जिसमें अगर आप एक वैब डिवर पर बनना चाहते हैं तो उसमें हम आपको कोडिंग्स खा रहे हैं जिसमें हम six language में language की जानगारी देने बारे हैं तो six language क्यों क्यों सी है HTML, CSS, Java, Python, Square और बला बला जो भी है तो यह हमारी six language है अब तक हम ने इस चैनल पर दस वीडियो डाल चुकी है HTML के कोडिंग से रिलेटेड और अगर आपके यह कोडिंग्स सीखना चाहते हैं तो आप हमारी चैनल के साथ पहले जाके दूसरी वीडियो को देख लें जो पहले बनी हुई है तो क्योंकि उनसे आपको समझाए क्या कुछ हम कर चुके हैं तो उसके बाद आप यहां पर आप आपके देख सकते हैं और बाकी वीडियो का हम डिक्सेप्शन में लिंक देदेंगे आप वहां से जाके द देखती रहें तो अभी तक हमने कोटेशन की कोडिंग तक कर लिया है तो कोटेशन हमने लगाए थे पिछली वीडियो में जो की एड्रेस लेकर और ब्लैक वाइट थे और चलिए दूसरा हम जिस एडिटर की हम जोगत पड़ेगी हम एडिटर को ओपन कर लेते हैं क्योंकि हमने जो कोडीँ करने हैं इसके लिए हम एडिटर की पड़ती है जीडिटर हम नोंट पैड यूज कर सकते हैं। नौट पैड व्लस ब्लस कर सकते हैं면 सबस्कता स्क्राइब म shipping कर लेता हूं जासरा कूं क्योंक्ै उसमैस कर लेता हूं तो यह हमारे विंडवार होगी हम यहां पर विंडवार करते हैं नौटपैड प्लस प्लस को भी अपन कर लेते हैं यह हमारी नौटपैड प्लस प्लस भी उपन हो जाएगे भी इसमें हमने जो पिछली वीडियो में किया कोडिंग की थी उससे लेट ली यह तो उसमें हमने यह कोटेशन लगाए थी और उसके बाद हम अबर का यूज़ करते हुए हमने अबर लगाया था उसके बाद हम सिख पे गए फिर रहां भी वीडियो लगा था वीडियो के बाद हमने एड्रेस के यूज़ किया था ओके तो आप ने यह वीडियो भी तक नहीं देखी तो आप जल्दी से जाके डिस्क्रिप्शन में हमारी वीडियो देख सकते हैं अभी तक हमारी चाहना पर दस वीडियो आ चुकी है और यह लैंट होगी वीडियो ओके तो चलिए हमें से नहीं कर देखते हैं और हम यहां पर चलते हैं कि आज की वीडियो में क्या करने वाले हैं आज की वीडियो में कॉमेंट्स के बारे में जाने वाले हैं कि कुमेंट् से यूज गरते हैं तो चलिए फर्स्ट आफ ओल एस्टीमल कोमेंट्स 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 के बारे में बात करेंगे तो अचथीमल के कमेंट्स होते हैं है कि क्या कुछ होगा अम यहा पिले की बता रहे हैं आपको you can add comment to your html source by using the forward-following syntax we are going to follow the syntax we are going to follow the syntax we will follow the syntax जो नोट करने वाली बात है notice okay तो इसमें जो comment का quotation होगी Okay उन्हीं sorry quotation हमारे जो exclamation mark होगा कैसे होगा क्या होगा देट देर इस एन एक्सलमेशन पॉइंट जो हमारा एक्सलमेशन पॉइंट होगा वह हमारा शिफ्ट के साथ क्रीबोर के उपर की साइड बैन को प्रैस करेंगे तो एक्सलमेशन मार्क लग जाएगा तो इसमार से इन दी ओपनिंग टैग बत नॉट इन दी क्लोजिंग टैग जो मारे ओपनिंग टैब होगा टैग वह एक्सलमेशन मार्क होगा लेकिन इसका क्लोजिंग टैग को नहीं है तो इसमें और क्या कुछ होगा विद कमेंट यू दे कमेंट और क्या विज्ड वाइशन में विद्टिंग बिद्सक्राइस Notification and Reminders, Reminders in your html, Okay, तो उसके बाद हम करने वाले हैं, Comments are, comments are also great dubbing, html, because you can comment about html line of code one at a time to search for errors जो हमारे comments होगे वो error को search करेंगे और इसमें हमारा जो भी comments होगे comments add करने वाले वो इसमें show नहीं करेंगे तो कैसे show नहीं करेंगे वो हम आपको बताते हैं इसमें कैसे लिखे जाएंगे तो चलिए हम यहां पर notepad plus plus को आपन कर लेते हैं यहां के नोटपड plus plus पर गए और यहां पर हम control and करके एक new page लेते हैं control and okay तो हम यहां पर से ले चलते हैं इस पर अब जो हमारा है कुमेंट को कैसे लिखेंगे क्या कुछ होगा तो चलिए अब हम इसे एड़ करते हैं तो हम यहां पर एक्सिमेशन मार्क यूज करेंगे और यहां पर हम बूस्टेप हम इसे कर दें हो बंद क्लोजिंग और यहां पर हम एस्टेएमर की फाइल शुरू करेंगे एस्टेएमर और यहां पर हम बोडी त्यार करेंगे हम बोडी को बन करते हैं अब जो हमारा कमेंट होगा उसे कैसे लिखेंगे तो हम यहां पर कुमेंट ऊ-से अब लेते हैं थाकि आपको समझाए क्या कुछ होने वाला इसमें और क्या कुछ होगा रिखेंगे पराग्राफ डॉट यहां पर हमें एक्सामेशन मार्क पी और यहां पर हमें से कर लिए बंद तो हो यह हमारा हमें से कर लिए हमें से कर लिए बंद लिए स्लैस्ट बोड़ी बंद और यहां पर हम कर लिए अश्टमर को भी अश्टमर यहां पर हम इसे कर लिए होके तो अब यहां एक सिंपल डॉकमेट त्यार हो गया तो इसे हम सेव करते हैं कंट्रोल एस ओके तो यहां पर हम फाइल नेम देने वाले हैं, 10 फाइल नमर, 10 है, 11 भी है, 12, हमें से 12 फाइल नमर दे जाते हैं, फाइल.html, तो देखिए हमने पहले भी बताया है, आपको हर एक वीडियो में बताते हैं, कि आपको जो भी फाइल सेव करनी है, वो आपको कुछ भी नम दे देना है, लेकिन उसके नम के बाद आपको .html 0 यूज़ करना है, क्योंकि इससे मेंशन होता है, हमारी ये फाइल है, और ये फाइल हमारी रन होगी, otherwise अगर आप सिंपल नम दे देते हैं, तो ये डॉकमेंट में चला जाता है, जो हमें डॉकमेंट में निच चाहिए, ये हमें एक फाइल चाहिए, जो हमें रन करनी है, तो उसके बाद आप सेव एज टाइप भी चेंज करेंगे, तो इसमें ह हम A को प्रेस करेंगे, तो जब तक All Types नहीं आ जाता, तो जब तक हम टाइप करते रहेंगे, A को प्रेस करते रहेंगे, तो ये देखिए हमारा All Types आ गया, तो All Types में करने का मतलब है कि हमारी जो HTML फाइल हा, वो All Types में है, तो उससे हमारी फाइल रन करेगी, otherwise रन नहीं क पर दिखाने लगे है कि कोडिंग अभी तक की सही है, क्योंकि यहां पर देखिए, यह स्टार्टिंग, HTML का Element, यह Body का और यह Paragraph का, ओके तो चलिए हम वहां पर फाइल करन करके देखते हैं, तो यह हमारी फाइल, हमने करते हैं से इंटर करस, तो यह देखिए हमारी फाइल तो चलिए हम यहां पर से ले आते हैं, यहां पर साइज हम शिटा करके देखते हैं चुट कर लेते हैं, तो हम यहां पे जो भी अपने एडिटिंग करेंगे, आपको यहां पर सब्सक्राइब दिखता रहेगा, तो चलिए अब हमारे पास, हमने कमेंट एड करना होगा, तो जो कमेंट हमारे में, आपको शोग नहीं करेंगा, लेकिन हमारी कोडिंग में रहे र इसमें हमारा ICO बजारा के और टेक्निक में काम बाता है यह, लेकिन पता हो ना चाहिए आपको, चलिए हम शिक, तो यहां एक्सरमेशन, तो यहां पर आप दो बार मैनिस का निशान, टाइप करेंगे, और यहां पर एक्सरमेशन मार्क लगा के, हमने इसे लिके देंगे, इस इसंसर मार्क तो ताम मैन तो चलिए लिए लिके लिए, तो यहां पर लेकिन, तो यहां पर आप लेकिए लिए, इस इसे, इसे, ज शिसे, को नेट, को के तो यह कुमेंट होने बाला है और हम यहां पे स्पेस देखे नेक्टिव एंड हम इसे कर देंगे क्लोज ओके तो यह हमारा यहां पे क्लोज होगा यह नहीं है यह तो एक पॉइंट प्लाव हुआ है और जो दूसरा होगा चलिए हम फिलाल इसे सेव करके देखते हैं क्ट्रोल एस और यहां पर हम करते हैं रिफ्रेश तो यह देखिए अभी तक यहां पर कुछ चेंज नहीं हुआ है और चेंज होगा भी नहीं तो चलिए अब हम यहां पर भी जो कमेंट हमने अड़ करना है वो देखते हैं तो यहां पर हम एक्सरमेशन मार्क नेक्टिव कम कि मेंट कमेंट कमेंट इस ध्यूत कर रह दो अबनर दिस कुमेंट है वो ब्राउजर में डिस्प्ले नहीं होने ला तो जो कुछ होने बाद होता है वो मैं ऐसी टाइप कर देता है ताकि आपको समझा जाए तो यहां पर जो हमारा कमेंट था अब हम इसे करते कंट्रोलर्स और यह हम यहां पर करते हैं रिफ्रेश यह हमने जो कमेंट यह ब्राउजर डिस्प्ले नहीं करता तो यह डिस्प्ले नहीं होगा उसमें तो चलिए अब हम मारा दूसरा डॉकुमेंट भी त्यार कर लेते हैं जिसमें हमने सिर्फ ओनली कमेंट को ही एड किया है ओके तो मैं इसे कर देता हैं क्लोस क्लोस और हम यहां पर कर देते हैं और इकमेंट को एड नेक्टिव एंड यहां पर दूनोड डिस्प्ले अ दिस्प्ले नहीं होगा इसके बाद हम कि मेंज और इकवल को माँ जीरो एंड यहां पर इसे भी करते हैं कि डापल को में बंद ओके तो आगे हम और लिखने वाले हैं तो यहां पर हम और इसी लाई में लिख देते हैं src इक्वल डबल को माँ पिक तो जेपी जी डोट जेपी हमने किसी विक का नाम डाल दिया लेकिन यहां पर तो यहां पर हम डबल को में चाथ बंद कर देंगे सब्सक्राइब कर देंगे क्लोज तो यह सब्सक्राइब को में एड़ हो गया मुमें जो की डिस्प्ले नहीं होगा क्वाल एक तो अब हम करते हैं इसे कंट्रोल है मिश्च कंट्रोल एस हम इसकर ट्री फ्रेश्च तुझे दिखिया है अब हमारे कोई भी कॉंटेंट नहीं दिखाई दे रहा क्योंकि हमने सिर्फ कमेंट को एड़ किया है कि दोस्तों तो हम इस तरह कमेंट को एड़ कर सकते हैं और इससे हमारी वेबसाइट को ऐसी ओ में भी थोड़ी सी हल्क मिलती है ओके दोस्तों तो चलिए आज की बस वीडियो में इतना ही और चल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में इस बेल के आइकन पर क्लिक कर दीए ताक कि आपको मेरे आने वाड़े हर वीडियो के नोटिफिकेशन मिलती रहें ओके दोस्तों